नमस्कार दोस्तों, Gurukul QUIZ में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए जीके के टॉप फोर्टी क्वेश्चन लेके आए हैं, जो railway police, NTPC, group D, SSC, CHSL, MTS, DRDO, UPSC, HTET, CTET, Delhi police, Rajasthan police, Haryana police, ग्राम सचिव, क्लर्क, पटवारी सभी एग्जामों में बार बार पूछे गए हैं, जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में बहुत ही यूजफुल और बेनिफिशियल रहने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें ताकि वो भी आने वाले किसी भी एग्जाम में इन क्वेश्चनों का फ़ायदा उठा सकें। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। अगर आप मन से पढ़ाई करते हो तो इन चालीस में से तीस का जवाब देकर बताओ, नहीं तो आप टाइम पास करते हो, अपना समय बर्बाद करते हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर लें। तो फ्रेंड्स देखिए, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? कितनी फ्रेंड्स ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? कितनी है फ्रेंड्स? तिरानवे सौ बत्तीस किलोमीटर है। कितनी है? तिरानवे सौ बत्तीस किलोमीटर ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग की कुल लंबाई है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, वर्तमान समय में पनामा नहर पर किस देश का नियंत्रण है? किस देश का नियंत्रण है वर्तमान समय में पनामा नहर पर? किस देश का नियंत्रण है फ्रेंड्स? पनामा देश का। पनामा नहर पर किस देश का? पनामा देश का नियंत्रण है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, निम्न में कौन मानवकृत नहर जलमार्ग है? कौन सी फ्रेंड्स मानवकृत नहर जलमार्ग कौन सी है? कौन सी फ्रेंड्स? स्वेज नहर और पनामा नहर, ये दोनों मानवकृत नहर जलमार्ग हैं। कौन सी? ये दोनों फ्रेंड्स स्वेज नहर और पनामा नहर। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, आंतरिक जल यातायात हेतु सबसे उपयुक्त एवं महत्वपूर्ण नदी कौन है? कौन सी फ्रेंड्स सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन है आंतरिक जल यातायात हेतु? कौन सी फ्रेंड्स? राइन नदी है। कौन सी? राइन नदी आंतरिक जल यातायात हेतु सबसे उपयुक्त नदी है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, मुंबई से कहाँ जाने के लिए स्वेज नहर जल मार्ग से होकर नहीं गुजरना पड़ेगा? कहाँ से? मुंबई से कहाँ जाने के लिए स्वेज नहर जल मार्ग से होकर नहीं गुजरना पड़ेगा? तो फ्रेंड्स स्वेज कहाँ फ्रेंड्स? मुंबई से स्वेज जाने के लिए स्वेज नहर जल मार्ग से होकर नहीं गुजरना पड़ेगा। कहाँ फ्रेंड्स? स्वेज जाने के लिए। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, जनसंख्या का सबसे कम भार कहाँ पाया जाता है? कहाँ पाया जाता है? जनसंख्या का सबसे कम भार कहाँ पाया जाता है? कहाँ पाया जाता है फ्रेंड्स? ओशनिया में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? जनसंख्या का सबसे कम भार ओशनिया में पाया जाता है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, जनसंख्या का सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? कहाँ पाया जाता है? हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था जनसंख्या का सबसे कम भार कहाँ पाया जाता है? ओशनिया में पाया जाता है। और सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? एशिया में पाया जाता है। फ्रेंड्स सबसे बार कहाँ पाया जाता है? एशिया में सर्वाधिक बार पाया जाता है और सबसे कम बार ओशनिया में पाया जाता है। तो फ्रेंड्स सर्वाधिक कहाँ पाया जाता है? एशिया में पाया जाता है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, विश्व के किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? किस महाद्वीप में पाई जाती है सर्वाधिक जनसंख्या आदिम जातियों की? किस महाद्वीप में पाई जाती है फ्रेंड्स? अफ्रीका महाद्वीप में पाई जाती है। किस महाद्वीप में? अफ्रीका महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है। और अफ्रीका महाद्वीप आकार के अनुसार दूसरा महाद्वीप बड़ा है। कौन सा? दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है आकार के अनुसार। पहला एशिया, दूसरा अफ्रीका। तो फ्रेंड्स आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? अफ्रीका महाद्वीप में पाई जाती है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पश्चिमी गोलार्ध में स्थित जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? सबसे बड़ा देश कौन है जनसंख्या की दृष्टि से? कौन सा फ्रेंड्स? संयुक्त राज्य अमेरिका है। पश्चिमी गोलार्ध में स्थित जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, एशिया महाद्वीप में विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या का निवास है? कितनी प्रतिशत जनसंख्या का निवास है एशिया महाद्वीप में? तो फ्रेंड्स कितनी प्रतिशत है? 55% है। कितनी फ्रेंड्स? 55% एशिया महाद्वीप में विश्व की जनसंख्या का निवास है। कितना फ्रेंड्स? 55% है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, त्रिपुरा की राजभाषा कौन है? कौन सी फ्रेंड्स? त्रिपुरा की राजभाषा कौन है? कौन फ्रेंड्स? बांग्ला है। कौन सी? बांग्ला त्रिपुरा की राजभाषा है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, संघ शासित प्रदेश लक्षद्वीप की भाषा कौन सी है? कौन सी फ्रेंड्स है? संघ शासित प्रदेश लक्षद्वीप की भाषा कौन है? कौन सी फ्रेंड्स मलयालम है। कौन सी लक्षद्वीप की भाषा कौन सी है? मलयालम है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, गोवा की स्वीकृत भाषा कौन सी है? कौन सी फ्रेंड्स गोवा की स्वीकृत राजभाषा कौन सी है? कौन सी फ्रेंड्स कोंकणी है। कौन सी? कोंकणी गोवा की स्वीकृत राजभाषा है। कौन सी फ्रेंड्स? कोंकणी। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, भारतीय भाषाओं में हिंदी के बाद विश्व की कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? कौन सी फ्रेंड्स? हिंदी के बाद कौन सी भाषा बोली जाती है? कौन सी बोली जाती है? बांग्ला बोली जाती है। भारतीय भाषाओं में हिंदी के बाद विश्व की कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? बांग्ला बोली जाती है। पहले हिंदी बोली जाती है, सेकंड पे बांग्ला और थर्ड पर तेलुगु बोली जाती है। कौन सी फ्रेंड्स? थर्ड पर तेलुगु बोली जाती है। तो फ्रेंड्स हिंदी के बाद कौन सी बोली जाती है? बांग्ला बोली जाती है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, हिंदी भाषा भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? कितना फ्रेंड्स? हिंदी भाषा भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? कितना फ्रेंड्स? फोर्टी परसेंट है। कितना? फोर्टी परसेंट हिंदी भाषा भारतीयों का प्रतिशत है। कितना फ्रेंड्स? फोर्टी परसेंट है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? किस भाषा को दिया गया है शास्त्रीय भाषा का दर्जा? किस भाषा को दिया गया फ्रेंड्स? ओडिया भाषा को दिया गया है। किस भाषा को? ओडिया भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर लें। देखिए नेक्स्ट, इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा परिवार का भाग नहीं है? कौन सी नहीं फ्रेंड्स? इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा परिवार का भाग नहीं है? कौन भाग नहीं फ्रेंड्स? कोंकणी भाषा। कौन सी? कोंकणी भाषा द्रविड़ भाषा परिवार का भाग नहीं है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, भारतीय भाषाओं को केंद्रीय संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? किस स्थान पर स्थित है भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान इनमें से किस स्थान पर स्थित है? किस स्थान पर स्थित है फ्रेंड्स? मैसूर में स्थित है। कहाँ पर है? मैसूर में भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान स्थित है। कहाँ पर है? मैसूर में। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी जम्मू कश्मीर की प्रमुख भाषा नहीं है? कौन सी नहीं फ्रेंड्स? जम्मू कश्मीर की कौन सी प्रमुख भाषा नहीं है? कौन सी नहीं फ्रेंड्स? मोनपा नहीं है। मोनपा भाषा जम्मू कश्मीर की प्रमुख भाषा नहीं है। कौन सी नहीं फ्रेंड्स? मोनपा भाषा। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन है? कौन सी फ्रेंड्स? भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन है? कौन सी फ्रेंड्स? ब्राह्मणी है। कौन सी? भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन है? ब्राह्मणी है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, साबुन को जल में घुलने पर पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा? क्या प्रभाव पड़ेगा फ्रेंड्स? साबुन को जल में घुलने पर क्या प्रभाव पड़ेगा फ्रेंड्स? घट जाता है, इसका पृष्ठ तनाव घट जाता है। साबुन को जल में घुलने पर उसका पृष्ठ तनाव घट जाता है। फ्रेंड्स क्या प्रभाव पड़ेगा? घट जाता है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, श्यानता की इकाई क्या है? क्या फ्रेंड्स? श्यानता की इकाई। फ्रेंड्स अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलें और साथ में बेल आइकन ऑन कर लें और लाइक करना मत भूलें। फ्रेंड्स श्यानता की इकाई क्या है? कौन सी है फ्रेंड्स? पवाइज। पवाइज श्यानता की इकाई है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? किसके कारण ऊपर उठता है? लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? किसके कारण ऊपर उठता है? किसी की है घटना के कारण। किसके कारण? लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? कैसे की है घटना के कारण ऊपर उठता है। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने फ्रेंड्स, कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने किसके बराबर है? तो फ्रेंड्स किसके बराबर है? आयतन के बराबर है। यदि कोई नाव तब डूब जाएगी जब वह पानी अपने आयतन के बराबर पानी हटाती है। क्या फ्रेंड्स, कोई भी नाव तब डूब जाएगी जब वह पानी अपने आयतन के बराबर हटाती है। ये होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं आए हो तो हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर लें। देखें नेक्स्ट, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित है? किस देश से संबंधित है महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज? किस देश से संबंधित है फ्रेंड्स? ग्रीस देश से संबंधित है। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज ग्रीस देश से संबंधित है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? कितना होता है पृथ्वी का पलायन वेग? कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। कितना होता है पृथ्वी का पलायन वेग? कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, पास्कल इकाई है, किसकी इकाई है पास्कल? जल्दी बताएं फ्रेंड्स, पास्कल किसकी इकाई है? दाब की इकाई है। पास्कल दाब की इकाई है। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, क्यूसेक से क्या मापा जाता है? क्या मापते हैं क्यूसेक से? क्या मापते हैं फ्रेंड्स? जी हाँ फ्रेंड्स, जल का बहाव मापते हैं। क्या मापते हैं? क्यूसेक से जल का बहाव मापा जाता है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, घड़ी की स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा है, कौन सी ऊर्जा है? घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित कौन सी ऊर्जा है? कौन सी ऊर्जा है? स्थितिज ऊर्जा है। कौन सी घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा कौन सी है? स्थितिज ऊर्जा है। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, न्यूटन मीटर मात्रक है, किसका मात्रक है? न्यूटन मीटर। किसका मात्रक है? ऊर्जा का मात्रक है। न्यूटन मीटर ऊर्जा का मात्रक है। डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? किसे माना जाता है भारत का राष्ट्रीय खेल? किसे माना जाता है? फील्ड हॉकी को माना जाता है। किसको? भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी को माना जाता है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, श्रीलंका के राष्ट्रीय खेल की पहचान कीजिए। क्या फ्रेंड्स, श्रीलंका के राष्ट्रीय खेल की पहचान कीजिए। तो फ्रेंड्स कौन सा खेल है? वॉलीबॉल है। कौन सा? श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? वॉलीबॉल है। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ? किस राज्य में हुआ था पोलो खेल का प्रचलन? किस राज्य में हुआ था? मणिपुर में हुआ था। पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ था? मणिपुर राज्य में हुआ था। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, क्रिकेट खेल की शुरुआत किस देश में हुई थी? किस देश में हुई थी क्रिकेट खेल की शुरुआत? किस देश में हुई थी? इंग्लैंड देश में हुई थी। किस देश में क्रिकेट खेल की शुरुआत है? इंग्लैंड देश में हुई थी। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? कितने खिलाड़ी होते हैं एक पोलो टीम में? कितने खिलाड़ी होते हैं फ्रेंड्स? चार खिलाड़ी होते हैं। एक पोलो टीम में चार खिलाड़ी होते हैं। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है प्रत्येक पक्ष में बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? नौ होती है। कितनी होती है बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की सर्वाधिक संख्या कितनी होती है? नौ होती है। ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखें नेक्स्ट, लिटिल मास्टर के नाम से कौन भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी जाना जाता है? कौन जाना जाता है लिटिल मास्टर के नाम से? कौन सा भारतीय जाना जाता है? तो फ्रेंड्स कौन सा भारतीय जाना जाता है? सुनील गावस्कर जाना जाता है। लिटिल मास्टर के नाम से कौन सा भारतीय जाना जाता है? सुनील गावस्कर जाना जाता है। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
टर्बिनेटर के नाम से जाने जाते हैं। कौन जाने जाते हैं टर्बिनेटर के नाम से? कौन जाने जाते हैं फ्रेंड्स? हरभजन सिंह जाने जाते हैं। कौन है? टर्बिनेटर के नाम से हरभजन सिंह जाने जाते हैं। सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, मिल्खा सिंह को और किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है मिल्खा सिंह को? किस नाम से फ्रेंड्स? द फ्लाइंग सिख के नाम से। मिल्खा सिंह को और द फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है। ये होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देख नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हरियाणा हरिकेन के नाम से प्रसिद्ध है? कौन प्रसिद्ध है हरियाणा हरिकेन के नाम से? कौन प्रसिद्ध है? कौन प्रसिद्ध है फ्रेंड्स? कपिल देव प्रसिद्ध है। हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? कपिल देव प्रसिद्ध है। बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, सही किए हैं। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आपको आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए इतना ही, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।